दोस्तों, आप देख रहे हैं BABA DARSHAN NEWS। अभी मैं काराकाट के प्रत्याशी हैं इन्द्र राज रोशन, यानी कि एक ऐसा युवा और चर्चित नाम जो कि मैंने जब उनसे अभी जब मुलाकात की तो लगा कि एक युवा जो है युवाओं की धड़कन बन सकता है, क्योंकि जिस तरीके से कोई फिल्म सिटी से आया है, कोई पाँच साल मंत्री रहा है केंद्रीय, लेकिन ये लड़का युवाओं की बात करता है। इन्हीं से जानने की कोशिश करेंगे कि आप आखिर आपके लड़ने का उद्देश्य क्या है और आप लड़ाई को किस तरीके से देख रहे हैं।
सबसे पहले आपको मेरा नमस्कार। मेरा लड़ने का उद्देश्य यही है कि सिर्फ नेता का बेटा ही नेता नहीं बनेंगे और सिर्फ पैसे वाले ही नेता नहीं बनेंगे। नेता बा, बाबा साहब अम्बेडकर ने हम लोगों को एक अधिकार दिया था, एक मत एक अधिकार का, जिससे हम लोग यूज करके आ, आगे आने वाली पीढ़ी को सेव कर सकते हैं। जो आज आने वाली पीढ़ी मेरा गुलाम पड़ा हुआ है नेताओं का, जी जिनके पास आज मतलब कि जिनके पास पैसा है, जो चार चार फॉर्चूनर दस दस फॉर्चूनर की काफिला चलते हैं, आज उनको नेता बोलते हैं। नेता ऐसे नहीं होते हैं। हमको याद करना चाहिए उनको, लाल बहादुर शास्त्री जैसे लोगों को याद करना चाहिए हमको, जो हमारे गार्जियन हमारे भगवान जैसे लोग थे उनको याद करना चाहिए। बाबा साहब अम्बेडकर को याद करना चाहिए। क्या उनके पास दस फॉर्चूनर हुआ करता था? क्या लाल बहादुर शास्त्री दस फॉर्चूनर से चलते थे? तो उनको याद करना चाहिए। आज के परिवेश के नेताओं को नहीं, हम दस फॉर्चूनर से चलेंगे तो हम नेता हैं, नहीं हम पैदल चलेंगे और नेता हैं। हम आने वाले कल युवाओं को दिखाना चाहते हैं कि आप आओ और चुनाव लड़ो। मैं क्षेत्र में जाता हूँ, आज वही युवा साथी जिनको डर था कि चुनाव कैसे होता है, आज मजबूती से कह रहे हैं कि नहीं हम भी चुनाव लड़ेंगे भैया और अगले बार लड़ेंगे, चाहे वो मुखिया लड़ जाए, चाहे जिला परिषद लड़ जाए या आने वाला विधानसभा लड़ जाए, लेकिन युवा आज लड़ने के लिए तैयार हैं। और यही मेरी लड़ाई है कि युवाओं को राजनीति में आना सबसे ज़्यादा ज़रूरत है, क्योंकि जब तालाब का पानी गंदा हो जाता है तो उसको चेंज किया जाता है। उसी तरीके से हमारे नेतागण गंदे हो चुके हैं, उनको चेंज करना हमारा सबसे पहला प्राथमिकता है।
रोशन जी, एक सवाल ये है कि यहाँ पर जिस तरीके से चुनाव लड़ा जा रहा है, जिस तरीके से सारे लोग मिल के चुनाव लड़ रहे हैं, संगठन है, आप निर्दलीय के रूप में अपने आप को कैसे देखते हैं?
सर देखिए, सबसे पहला बात है तो चोर चोर मौसेरे भाई। जब चार गो चोर मिलते हैं तब एक संगठन बनता है, तो उन्हीं को कहता है चोर चोर मौसेरे भाई। पहले मेरे दादा वादा करते थे, एगो चोरी कैलस तो एगो बोलत नहीं के तो चोर चोर मौसेरा भाई। तो ये सब चोर हैं।
क्यों नहीं अपना पेंशन बंद कर रहे हैं? क्यों नहीं पुराना पेंशन स्कीम को चालू कर रहे हैं? सिर्फ नेता ही का पेंशन क्यों होगा? हम कह रहे हैं कि हमारे सीनियर सिटीजन जो गार्जियन है, जिनका पेंशन का आधार था, वो क्यों नहीं होगा? जो भूमिहीन किसान है उनको भूमि कब मिलेगा? उनको ज़मीन कब मिलेगा? वो ज़मीन कब अपने उस ज़मीन की माता को कब वो अपने इस धरती पे जन्म लिए उनको माता कब मिलेंगी? तो यहाँ बात है सिर्फ मतलब कि लोगों के यहाँ से गुलामी से तो हम लोग निकल चुके, लेकिन कहीं ना कहीं जाके फिर एक जंगल में जाके फंस गए। वो जंगल का नाम है दंदल दलदल, जिसमें जातिगत पार्टीगत दलदल है, उससे हम लोग को बचने का काम है।
यहीं पर एक पुल है जो दो साल से क्षतिग्रस्त है और लगभग ये ऐसी लाइन है जो सीधे पटना ले जाती है, उत्तर बिहार को जोड़ती है। आखिर ये पुल जो है उसके लिए कोई आंदोलन वगैरह या कुछ?
यहाँ के नेता बात करते हैं दुर्गा पूजा पे, यहाँ के नेता बात करते हैं कि हम इस जाति से हैं, यहाँ के नेता बात करते हैं कि मतलब सिर्फ कि वो उसका किडनैपिंग करा लिया, उसको किडनैप कर लिया, वो वहाँ बेरोजगार, मतलब कि अलग फालतू बात करते हैं, कभी विकास के मुद्दा पे बात नहीं करते हैं। सिर्फ सर ये एक मुद्दा दो साल का पुल का आप देख रहे हैं, उन्नीस सौ चौरासी से एक फैक्ट्री बंद पड़ा है, उसको भी कोई नहीं देख रहा है। तो ये पुल तो मान के चलिए कि यहाँ डेहरी का दुर्भाग्य है कि यहाँ जो बंद हो जाता है वो चालू नहीं होता है।
आप एक युवा हैं, युवा के बारे में क्या सोचेंगे
देखिए, युवाओं को सबसे पहले हम यही बताना चाहते हैं कि अपनी लड़ाई खुद तय करो, किसी के झंडा उठाने में विश्वास मत रखो। अपने अंदर में पैदा लाओ कि हम झंडा उठाने का हिम्मत नहीं, हम झंडा नया लाने का आदत बनाएंगे। बरगद के नीचे बरगद का पेड़ नहीं लगाया जाता है सर, जब पेड़ लगेगा बरगद से हट के लगेगा, बरगद के पास में नहीं लगेगा। तो युवाओं से मेरा सबसे पहले यही प्रार्थना है कि भाई आप पढ़ लिख रहे हो, बेरोजगार हो जा रहे हो, आपकी पेपर लीक हो जा रही है, इस पर कोई नेता आवाज़ नहीं उठाता है। आज आप नेता आज वोट की दलाली करते हैं, कल नेताओं का नेता आपके नौकरी का दलाली करता है, आपकी पेपर लीक हो जाता है क्या? इसमें सबसे बड़ा नेता का हाथ है। पेपर लीक होना मतलब कौन? इसमें अधिकारी के साथ साथ नेताओं का हाथ होता है। जिस दिन नेता सुधर जाएंगे उस दिन अधिकारी सुधर जाएंगे, लेकिन चोर चोर मौसेरा भाई, बस इस बात को समझना है।
और आपका कितने नंबर पर है और कौन सा निशान है, आप मेरे दर्शकों को बताइए।
ये मेरा मेरा निशान मेरा निशान ग्यारह नंबर पे है और ग्यारह खिलाड़ी खेलते हैं, बल्ला छाप है। और बस हम सब जनताओं से यही अपील करते हैं कि बस आप लोग ग्यारह ग्यारह मदद करा दो, देखो मैं एक, एक लाख ग्यारह हज़ार वोट से जीत जाऊंगा। और जिस दिन मैं वहाँ जाऊंगा उस दिन युवाओं को एक बहुत बड़ा ताकत मिलेगा।
आज ए, मतलब इधर I P L ख़त्म हुआ है, परसों दिन ही फाइनल उसका हुआ है, तो किस तरीके से उसी बल्ले से लोग छक्का लगाते थे, वैसे ही कहीं रोशन जी छक्का तो नहीं मार रहे हैं?
देखिए, अब ऊपर वाले पे हम विश्वास रखते हैं, क्योंकि आत्मा से हम वार्तालाप करते हैं, कभी कभी बैठते हैं तो कि ये स्थिति कैसी बन गई है। आखिर जब आपने धरती पे जन्म दिया है तो किसी के यहाँ मतलब कि आप ये क्यों बना दिया कि आप इस जाति के हो तो आप इस जाति के हो तो आप इस जाति के हो, तो आपने मोहर मार के क्यों नहीं भेजा? वहीं से आप मोहर मार देते ना कि लोग को कन्फ्यूजन ही नहीं होता। अब यहाँ आप आने के बाद लोग अपने ऊपर मोहर लगाते हैं कि हम इस जाति के हैं। इंसान,
नॉमिनेशन नॉमिनेशन किया तो आपकी कितनी उम्र है?
मेरी उम्र छब्बीस साल की है।
छब्बीस साल के हैं रोशन जी, और इनका कहना है कि मैंने चुनाव लड़ा है, युवाओं को एक संदेश भी दिया है कि युवा आकर हर क्षेत्र में हर जगह अपना प्रतिनिधित्व करें, क्योंकि युवाओं के लिए बहुत सारा वक्त है और चाहेंगे युवा तो हर काम को अच्छे से कर सकते हैं, विकास कर सकते हैं, युवाओं को देख सकते हैं, किसानों को देख सकते हैं। कैमरामैन राजेश कुमार के साथ मैं इनामुल्ला खान।
अगर आप इस वीडियो को फेसबुक पर देख रहे हैं तो फेसबुक पेज को लाइक कीजिए और वीडियो को शेयर कीजिए। अगर आप इस वीडियो को यूट्यूब पर देख रहे हैं तो यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और घंटी के आइकॉन को दबाइए।